इस वीडियो में हम जानेंगे राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस यानी National Vaccination Day कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, जानेंगे इससे जुड़े सभी तथ्यों को जो भी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। प्रत्येक वर्ष 16 मार्च को भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया जाता है, जिसे national immunisation day यानी आईएमडी के रूप में भी जाना जाता है। यह पहली बार 16 मार्च उन्नीस सौ पचानवे को मनाया गया था, जब ओरल पोलियो वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी। यह विश्व में पोलियो को जड़ से खत्म करने के लिए जागरूकता प्रदान करता है। तो आपको ध्यान रखना है, भारत में हर साल 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस यानी National Vaccination Day मनाया जाता है, जिसे national immunisation day के नाम से भी जाना जाता है। पहली बार इसे 16 मार्च उन्नीस सौ पचानवे को मनाया गया था। तो I hope video पसंद आई हो, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।